कि हेलो गाइज नमस्कार वेलकम टू सुर्या क्लासेज आईए हम अपने इस लेचर को स्टार्ट करते हैं इस लेचर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इनकम फ्राम हाउस प्रॉपर्टी के कुछ मल्टिपल चॉइस कुर्शन के बारे में ठीक हैं तो हमने पिछली लेचर में कुर्शन अबर थर्टी तक डिस्कस कर लिया था आज हम इस्टार्ट करने वाले हैं कुर्शन अबर थर्टी वन से देखते हैं थर्टी वन हमसे क्या क मुनिसिपल टेक्स पैड़ बाई डियूरिंग दी प्रिवियस इयर एक्टी नाइन्टीन फॉर दी पास्ट टेन इस इज रुपीज वाल लाख फिप्टी थांड़स रुपीज कही निट इन्व एलड बैलू क्या होगा निट इन्व बैलू हमसे पूछा ग нормताल टेए हैं निट इन्व बैलू क्या होगा में प्रक चलिए मिलि स्टों बैलू नहीं दिया गया है तो फिर रेंट और में परिजन्स हम करते हैं इसे वह पिर रिंट्प का कम परीजन हम करेंगे इस्टेंडर and में और देखें टि कि जो दोनों में मैंसे कम होगा उसे हमक्या लेंगे एक्सपेक्टेट रिंट मानेंगे ते हमारा दोनощ में से कम कौन सा है एक लग रिप song कौन सा है क् liaison रिपीज एक लग बीस जार गरफ एक सा है दोनों से हमारा हायर है एक लाख पचीस हजार रुपय है ठीक है तो एक लाख पचीस हजार रुपय है तो एक लाख पचीस हजार रुपय क्या हमारा हो गया ग्रोस एन्वल बैलू हमारा एक लाख पचीस हजार पे हो गया है फिन कहा गया है मुनिस्पल टेक्स पाइड डिवरिंग दी प्रिविएस इयर करते हैं उसको हम लेस कर देते हैं तो हमें मिल जाता है net annual value तो पहले हम देखेंगे क्या यह सिलफ पयूपाइड deste आपकर है इसके बारे में हम ہिं कहीं भी बताया नहीं गया कि यह सिल्फ इक्कूपाइड है या लेट यहां एक्चुल रेंट यहां पर हमको दिया गया है तो यहां पर कितना मिलेगा एक लाख पचास हजार पिया हम लेश करेंगे तो यह हो जाएगा माइनस पचीस हजार रपी ठीक है तो हमारा यहां यहां आप्शन हमारा सही रहेगा माइनस पचीस हजार रपी हमारा क्या हो जाएगा नेट इन्वर बैलू हो जाएगा और फिर इसके बाद हम चलते हैं कोशन अबर थर्टी टू पर एक हाउस प्रॉपर्टी हुज फियर रेंट इस रुपीज वन लाख पचास जार रपी ठीक इज बेकें ठो आउट दी प्रिवियस एयर मुनिसिपल टेक्स पैड फॉर दी हाउस प्रॉपर्टी आर रुपीज बिस जार इज इस इन्निट एन्वर बैलू क्या होगा इसका अगर कोई प्रॉपर्टी विकेंट है पहले ता हम देखेंगे इसका ग्रॉस इन्वर बैलू क्या होगा कहा गया है अगर कोई प्रॉपर्टी विकेंट है पहले तो हम देतेंगे इसका ग्रॉस एन्वर बैलू कंपूट्य करते हैं ग्रॉस एन्वर बैलू फिर इसके बाद बताया ही एक लाख फचास हमारा फटाया गया है फिर इसके बाद से उसका किसे तो श् excitondere थो हमारा हो जाएगा मारा एक लाखफ फचास vídeo हो जाएगा फिर फ्. लॉका ही तो यहां पर क्या रही रही है एक जुर्ड है जिरो होने की वजह से कि जब थे काम होता है इकेंसिए की वज़े से तो हमारा तो हमारा ग्लोस यहां पर क्या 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 है करेंगे करेंगे मीनिसपल ढाल लेसं करेंगे माइनस बीसाजार रपे ठीक ए माइनस बीसाजार रपे मारा अप्शन डी इस राइट एंसर आते देखते हैं के ऊच्छान नमबर 33 को Mr. X is the owner of a house property which is let out at the rent of रुपीच बीसाजार रपे पर मंथ municipal value of the house property 30,000 per month, fair rent is 20,000 per month, standard rent दिया गया हमको 15,000 per month municipal tax paid by the tenant 5,000 per annum calculate net annual value of the house property तो पहले हम calculate करते हैं gross annual value ठीक जब आपको net annual value का computation करने के लिए पुछा तो पुछेगा तो सबसे पहले आप compute करिए क्या gross annual value तो gross annual value यहाँ पर किरना दिया गया है आई देखते हैं compute करते हैं पहले हम comparison करते हैं actual rent हमको दिया गया है 20,000 per month है फिन municipal value हमको दिया गया 30,000 per month और fair rent 20,000 per month तो fair rent and municipal value का हम कम परीजन करेंगे जो अधिक होगा उसको हम लेंगे तो अधिक कौन सा है इसकी वजह से हमारा तीन लाग बारतियां चतीस बारा महिने का तीस जार पर मंत के हसाबसे तीन लाग साथ जार पी हमारा expected rent आता है इन दोनों मेंसे जो हायर होगा उसको हम लें लिए ठीक फिर इसके बाद हम इसका कमप्रिजन जो ए हायर एमांट आया है इसका कमप्रजाम इस्टेंडर रेंट वार मंतासे एस्साब से एक लाग ऐसी हजार पे हमारा आयेगा ओन इयर का乾 रेंज तो इसमें इन दोनों में से जोर होगा उससे हम लेंगे ठी गलाख कॉंसे से अधिक होगा हो हमारा gross involved value कहा जाएगा तो दो लाग चालिस जार पे हमारा gross involved value हो जाएगा अब दिया गया है इसमें से हम less करेंगे less क्या करेंगे municipal tax paid by the owner municipal tax paid by the owner और यहां कुछ के द्वारा payment किया रहा है यहां tenant के द्वारा payment किया रहा है किरायदार के द्वारा खुद municipal tax का payment किया जा रहा है क्या इसका deduction को मिलेगा कागया नहीं मिलेगा क्योंकि यह tenant के द्वारा payment किया गया है अगर SSC खुद करता आपने municipal tax payment तो उसी मिलता है deduction कोई भी deduction नहीं मिलेगा तो net annual value कितना हो जाएगा हमारा दो लाख चालिज़ जार पर हो जाएगा ए इस राइट एंसर थर्टी फोर देखते हैं मिस्टर राम इस ओनर आफ ए हाउस प्रापटी वीचिछ वोक्टीपाइड क्या है सेल्फ अक्क्वाइड प्रोपर टी है थूल एड दी हाउस प्रोपर टी इज फिप्टीं थाउजन पर मंट फेर रेंट एकीछ अट्शन पर मंट और स्टेंडर रेंट दिया गया आठार हजार पर मंध मुनिसपल टेक्स पैट बाई दी ओनर रुपीज पांच जार पर एनम कलकुलेट एने भी इसको तो बिना समझे या निल पमार दिजन निल कि जब एक शेल फ्रिक्वाइड प्रोपर्टी है है तो उसका ग्रास है यह क्या आता होगा है उसको przew घ्र औकल्पर्टे सभ्लक प्रोपर्टी तो जो क्या गया है ओनर के दोरा यहेंगे सब्रक्र उसको का टि डीड़क्शन संँन नहीं दोता है से इरफ प्रोपटी केसमें थो हमारा क्या जाएगा न जिए क्योंकिством उप्रोपटी की सिल्फड पोकुपाईट प्रोपटी जो हती ऑउसकी नेट अन्मराड जो होती है ओआल्वेज निल होती प्लिख की है विएइसमे से हम डिट्रस इंदे क्षिते इसका डिटसरण दे शकते हैं डिटक्षन हम दे शकते हैं इंट्रेस्ट कारें उसन पिश्द दिश्द INTER ¿ 35 देखते हैं 35 वर्तारा है डीडक्षन फोर ड्ी इंत्रेस्ट अन्टे capital borrowed in covered under section 24 b 24 विम्हें कवर किया जता है 24 हमां attached deduction के बाहरे बदाता है 24 यह हमें standard deduction बदाता है जो कि ठर्व सट आन नेट एनुन बैलू पर होता है और 24 b हमें बताता है iike son of interest इंट्रेस्ट के ऊपर जो डिरेक्षण दिया जता है उप बताता है ठीक तो डिड़क्शन जो टेप्टल बारोड किया गया है उसके इंट्रेस्ट का डिड़क्शन हमें मिलेगा अंडर सेक्शन टॉन्टीफोर बी के 36 बता रहा है इफ एन्वल बैलू अफ लेट आउड हाउस प्रोपर्टी इज निगेटिव दें विच डिड़क्शन जो बी एलाउड अंडर सेक्शन टॉन्टीफोर बी अगर बता रहा है कि इफ एन्वल बैलू इफ एन्वल बैलू अगर क्या हो जाए लेट आउड का deduction allowed किया जाएगा अगर net annual value negative हो जाएगा तो भी 37 देखते हैं deduction of unrelated rent is given if certain condition are satisfied which are given under rule 4 rule 4 rule 4 में क्या बताया कि और रिलाइज और रिलाइज रेंट का deduction दिया जाएगा इसमें जैसे क्या होता है कि जैसे हम actual rent का computation करते है ना actual rent तो actual rent में मांग चलिए है वह बारह महिने का computation करेंगी लेकिन अगर tenant ने हमको आठ महिने का रेंट दिया आठ मन्थ का रेंट दिया है जो कि और फोर मन्थ का रेंट नहीं दे रहा है वेकि और रिलाइज रेंट है और एसससी क्लेम कर रहा है इसके deduction के लिए कि हमको फोर मन्थ का actual rent नहीं मिला हुआ हुआ है ठीक तो कहा गया है आपको unrealized rent का deduction दिया जाएगा इस इसमें से ठीक इसका फोर मन्थ का आपको deduction मिलेगा इस लेकिन अगर आप फोर रूल फोर में जो कंडिशन दिये गए हैं अगर आप उसको सेटिस्वाइग करते हैं तो रूल फोर में कंडिशन क्या दिये गए हैं कि जो tenancy होनी चाहिए वो बोनाफाइड होनी चाहिए वो उचित होनी चाहिए ठीक और अगर आप unrealized rent का claim कर रहे हैं तो जो इतने भी legal proceeding होती हैं उसको recover करने के लिए आप सभी legal proceeding कर चुके होने चाहिए ठीक और जो आपका tenant है जो कि आपको rent नहीं दे रहा है वो आपको उसको अपने property में से अपने मकान में से बाहर निकाल देना चाहिए ठीक और आप अपनी किसी दूसरे मकान में या दूसरी building में उससे आप नहीं रखेंगे इस तरह के फोर condition बताए गए हैं अगर आप उस condition को satisfy करते हैं तो unrealized rent का आपको deduction में लेगा है ठाइड थर्टीएट मिस्टर पीची तुक लोन फ्रॉम ए बैंक और पीच टैन लाग का लोन लिया गया है मिस्टर पीची की द्वारा और एक एक यह एक जारे 2015 को एक नौब्बर 2015 को एक 10 लाग रुपे का एक परसेंट पर एनम्की रेट से लोन लिया गया है इसके परप प्रइट कंस्रेक्शन ऑफ दी हाउस गोर्ट कंपलीटेड ओन 15 मार्स जोजा उन्नीश कंसर्क्शन कंपलीट हो रहा है 15 मार्स जोजा उन्नीश को कंप्लीट हो रहा है कंप्यूट इंट्रेस्ट एलाउड एड डिडक्शन अन्डर सेक्शन 24B for assessment year 19-20 एक कुशन हमारा कुछ लॉंग है वित्ते हैं इसको सौल करते हैं कहा गया है यहां पध्यान दीजिए एक 11-2015 को लोन लिया गया है कि तुम दस लाग रुपी एगा इसका परपच क्या है कंस्रक्शन करना है बेडिलिंग का बनवाना है ठीक और इस वच जो रेट ऑफ इंट पर आने के लिए कोई lewn देता है तो उसका हम कंप्यूंटेशन अलग करते हैं और कंस्रक्शन करवाने वाले प्रीडियस यह का हम computation अलगतरी कीज़े करते हैं तो आए देखते हैं पहले हम इसको दो पार्ट में पाड़ते हैं pre pre construction interest हम आ लेते हैं ठीक है interest और post construction interest दो interest को हम दो पार्ट में पहले करेंगे क्योंकि जो प्री वाला इंट्रेस्ट होता है उसको हम फाइक इक्वल इस्टाल्वेंट में हमको डिवाइड करना पड़ेगा ठीक तो इस प्री प्री एंट्टिन नाइंटिन में complete होज रहा है पंदरह तीन दोजार उनिस की इस previous year में आएगा वह 18-19 में कवर होगा ना क्योंकि प्रीवेश एर 18-19 कब इस्टान्ट होगा एक अप्रेल 2018 से 31 मार्च 2018 तक जाएगा याविन 15 मार्च यह तो इसी आनि एस प्रिवियस एर 18-19 में ही कवर होगा और प्रिवियस एर 18-19 में मकान बनका तयार हो जा रहा है तो प्रिवियस एर 18-19 का हम इर्फियये Biz legit तो नहीं करेंगे प्री इंट्रेस्ट वाले में इसले में हम उसको नहीं लेंगे हम कव्र तक लेंगे एक स्वरी 31 3 2018 तक का हम interest लेंगे इसमें आनि 31 3 2018 तक का इसमें interest लिया जाएगा उसके बाद वाद वाद पोस्ट में चला जाएगा ठीक है तो आएए देखते हैं इतनी period का interest कितना होता है यह number में लिया गया है तो आठ चुकी 10 लाग पी हमारा loan का amount है और 8% की rate से हम interest चार्ज करें आनि एक महिनी का कितना आएगा चलिए चलिए कंप्यूर कर लेते हैं 8000 आना चाहिए चलिए तो 10 लाग का 8% की rate से एक वर्स का आएगा 80,000 रुपी ठीक 80,000 रुपी आएगा इसको हम 12 से divide करेंगे क्योंकि हमका पहले 2 ही 2 मंत का चाहिए ठीक है तो 80 को हम divide कर देते हैं 80,000 तूरे 12 महिने का है ठीक है उसको divide कर दिये तो हमें एक महिने का interest मिला है 6,666 रुपी इसको हम 2 से multiply कर देंगे तो यह हमारा आजाएगा 13,323 रुपी ठीक दो महिने का interest 13,333 रुपी अब पहचा दो यहर का 2016 एंड 2017 ठीक 2016 एंड 2017 का 80,80 रुपी आए जाएगा यह हमारा हो जाएगा 1,07,000 पे दोनों दो यहर का हमारा 1,07,000 पे इंट्रेस्ट बनेगा अब फिर हम तीन महिने का कंप्यूट कर देते हैं जनवरी फरवरी माज जनवरी 2018 जनवरी 2018 एंड माज जोदा अठार है केतना आजाएगा यह तीन महिने मतलब हो जाएगा हमारा प्लस 6,6666 पे और एड कर देते हैं यह आजाएगा हमारा 19 करीब यह हमारा बीस हजार पे और आजाएगा ठीकnya बीस हजार पे लन्सम आजाएगा तो यह टोटल एमाउंट केतना हुआ हुआ एक लाग साथ हजार एकलाग 80 हजार एकलाग 90 एकलागर 93 2333 रुप है 1,90,93,133 1,对 1,93、 hey एह हमारा हो गया हुआ है तो एकलाग फाइफ इक्वल इस्टालमेंट में ठीक तो 38,666 रुप्य आएगा ठीक वन इस्टालमेंट हमारा कतना आएगा और 3666 रुप्य आएगा अब प्रीव पोस्ट वाला हम देख लेते हैं तो इसमें एक वन यह का ओ ले हम तो असी हजार पर हुमारा हो जाएगा असी हजार रुप्य ठीक क्योंकि कहां सक्षाव लेंगे हम एक अप्रेल दो हजार अठारे सुर्ण हां अठारे से लेकर एक तीस टीन दो हजार उन्नेश तक काम ले लेंगे फूरे एक यह वह नियर का दो कि पर तो कि प्यास चाज़ा अर्ëतित्य इसके बाद और 30 हम तो हजार ख्रहर ना ज़तत आं ऐगा पुझा जवया कि यह गैठ्र यह थे यह ट्रश्राइट all right कि यह आफ ना यह हैं थी ठीक है और आएए आगे बढ़ते हैं 49 कुछन अबर 49 पर मिस्टर राम एक्वाइड ए हाउस प्रोपर्टी इन अप्रेल दो हजार अठारे में मिस्टर राम ने एक हाउस प्रोपर्टी एक्वाइड किया है एक्वाइड एक्वाइड प्रोपर्टी है तो इक्वाइड प्रोपर्टी पर मेक्सीमम केतना मिल सकता है چुक्शिय है करने के लिए लून लिया गया था करने लिए लून मे guys के बाद लिए गया है तो इस पर मेक्सीमम हमें टू लाख पीस पर एनम का डृटक संद्य जाएगा तो इहाग दो दस हजारपी है तो दस हजार पर हमको डिड़क्शन नहीं मिलेगा इंट्रेस्ट का ठीक है अब आते हैं कुर्चन नबर टॉन्टी फोर्टी पर इंट्रेस्ट और बारोड केपिटल फ्रॉम आउट्साइड इंडिया इजन डिड़क्टिबल विलट कलकुलेटिंग इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉप प्रॉपर्टी इफ कंडिशन गिवन अन्डर सेक्शन 25 25 ठीक 25 आने Interest on Report Capital अगर कow한다 इं्टरेस्ट लिया घया है कोई Report multim FIFA और State payment किया घया है तो कुछ condition को आपको satisfied करना ओगा कौशे condition कि Interest का payment करने से पहले उस पर होने वाली जो íंटरेस्ट आएगा आगर आप उस पर डिड़क्ट आइड सोर्स अगर आ जब करेंगे तभी आपको उस इंट्रेस्ट का डिड़क्ट करेंगे अनिथा नहीं मिलेगा और वो कहां दिया गया है और सेक्षन टॉटिफाइब में दिया गया है तो हम अपने इस वीडियो लेचर को यहीं कर देते हैं और अगले वीडियो लेचर में हम अगले क्युचर को डिस्कुस करेंगे तब तक लिए थैंक्यू थैंक्यू फर वाचिंग मैं वीडियो